Hey guys, welcome back to Speed 16। So guys, आज मैं आपको बताऊंगा Nissan Magnite या फिर कोई और भी कार अगर आप खरीदते हैं तो किस तरीके से आपको उसकी Preventive Maintenance करनी है। कार में कुछ खराब होने से पहले या कोई प्रॉब्लम होने से पहले आप कैसे चेक कर सकते हैं, या फिर आप किसी long drive पे जाने वाले हैं, एडवेंचर ट्रिप पे जाने वाले हैं, तो आप किन चीजों को चेक करना है जाने से पहले। बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है उन लोगों के लिए जो अपनी कार को बेहद प्यार करते हैं या फिर वो लॉन्ग ट्रिप ज्यादा करते हैं और एडवेंचर एंथुजियास्ट हैं। बहुत ही यूजफुल वीडियो होने वाला है। मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को दबा दें ऐसी ही इंटरेस्टिंग अपडेट्स के लिए। सो गाइस, स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को। सबसे पहला पॉइंट जो है, जो कि सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आपकी कार का इंजन ऑयल। इंजन ऑयल क्या प्रॉपरली फिल्ड है? फिल्ड है तो क्या वो सही है, उसमें ज्यादा डर्ट तो नहीं आ गया, ब्लैक तो नहीं हो गया, इन चीजों को आपको ध्यान रखना है। सबसे पहले आपको इंजन ऑयल चेक करना है, डिपस्टिक को बाहर निकालना है कुछ इस तरीके से। उसे सबसे पहले आपको क्लीन करना है एक कपड़े से, ताकि उसका जितना भी इंजन ऑयल है वो क्लीन हो जाए। इसके बाद दोबारा उसको डिप करना है प्रॉपर तरीके से, फिर उसको बाहर निकालना है और जो मिनिमम और मैक्सिमम के पॉइंट्स डिनोट किए गए हैं वहां पे आपको चेक करना है। अगर वो रेंज में है तो that will be okay, और अगर ये इंजन ऑयल ब्लैक नजर आ रहा है, आपको गंदा नजर आ रहा है, तो भी चेंज करने की इसको जरूरत है। और ये एक्टिविटी करने से पहले ध्यान रखें कि आपका इंजन पूरी तरीके से ठंडा हो। इसके बाद ब्रेक फ्लूइड को चेक करें, उसको बाहर निकाल के देखें, उसकी विस्कोसिटी को चेक करें। इसके बाद उसका जो मिनिमम और मैक्सिमम लेवल है उसको चेक कर लें। किसी भी लंबे ट्रिप से पहले ये बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। मैक्सिमम और मिनिमम लेवल हर तरीके की हर कार पे लिखा होता है, उसमें गेज लेवल बना होता है, उसको आप प्रॉपरली चेक कर सकते हैं। Nissan Magnite में कुछ इस तरीके का आपको नजर आएगा। इसके बाद आपको चेक करना है कूलेंट का लेवल। कूलेंट बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर कूलेंट की कमी हो जाती है कार के अंदर तो आपका इंजन जल्दी गर्म हो सकता है, हीटअप हो सकता है, और जिसकी वजह से कार आपकी बंद हो सकती है। तो यहीं पे टैंक पे आपका मिनिमम और मैक्सिमम की गेजिंग हो रखी होती है, मार्किंग हो रखी होती है, आप उसको देख सकते हैं। इसके बाद the most important thing, air filter. Air filter आपका हर कार का डिफरेंट पोजीशन पे प्लेस होता है, बट वो इंजन के नियर बाय होगा। Nissan Magnite में कुछ इस तरीके से एयर फिल्टर आपका लगा होता है। एयर फिल्टर को जरूर निकाल के साफ करते रहें। कहीं आप लंबे ड्राइव पे जा रहे हैं तो भी, और आप तीन से चार दिन या हफ्ते में इसको जरूर साफ कर लें, ताकि जितना भी डस्ट है, इसमें ब्लॉकेज है, वो क्लीन हो जाए और जो सक्शन है एयर का आपके इंजन को प्रॉपर मिल पाए। इससे क्या होता है, आपकी जो माइलेज है वो अच्छी बनी रहती है, इंजन प्रॉपर एयर को इनटेक करता है और उसकी वजह से आपका जो कंबशन है वो प्रॉपर होता है। इसके बाद अगर आप लंबे ड्राइव पे जा रहे हैं तो अपनी बैटरी के जो लाइफ है उसको चेक कर लें, बैटरी की एक्सपायरी डेट नजदीक तो नहीं है। इसके अलावा जो कोरोजन हो रखा है, जो वाइट रस्ट लगा हुआ है, उसको क्लीन कर लें अपने बैटरी में, क्योंकि इस वजह से आपको सफ़र में प्रॉब्लम हो सकती है। Nissan Magnite का यहाँ पे आपका वाटर टैंक दिया गया है वाइपर के लिए, उसमें आप शैम्पू फिल कर लें, क्योंकि शैम्पू से क्या होता है आपकी जो क्लीनिंग है विंडशील्ड की वो प्रॉपर हो जाती है। यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको वो फिल करना है। करीब करीब इस टैंक के अंदर दो लीटर तक का पानी स्टोर किया जा सकता है। इस चीज़ को ध्यान में रखें और इसमें प्रॉपरली आप पानी को डालते रहें अगर आप ज़्यादा वाइपर यूज़ करते हैं। कुछ इस तरीके से आप पानी को डाल सकते हैं। इसके बाद अपनी कार के अंदर सबसे पहला जो काम है, आप अपनी लाइट्स को चेक कर लें, इंडिकेटर्स को चेक कर लें, क्योंकि जब भी आप long Drive पे जाते हैं अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम हो जाए तो वहां पे आपको बहुत ज़्यादा ट्रबल हो सकता है। अपने वाइपर्स को चेक कर लें, क्या वो प्रॉपरली क्लीनिंग कर रहे हैं, उनके ब्लेड्स वियर आउट तो नहीं हुए। अगर वो वियर आउट हो गए हैं तो उनको आप जल्दी से जल्दी रिप्लेस कर लें। अगर विंडशील्ड आपकी गंदी होगी तो एक्सीडेंट होने के चांसेस बहुत ज्यादा बढ़ जाते हैं। आप स्क्रीन पे भी देख सकते हैं किस तरीके से ये चेक किया जा रहा है। इसके बाद जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, अपने जो टायर है, ये ट्रेड मार्क है, यहाँ पे मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसी के बीच में जाके आपका ट्रेड मार्क होता है, उससे आपके ज्यादा टायर वियर आउट नहीं होने चाहिए। टायर का प्रेशर चेक कर लें कि वो प्रॉपर है या नहीं, कम या ज्यादा तो नहीं है। जो आपका रिकमेंडेड है उतना ही होना चाहिए। अपने मैनुअल में आप चेक कर सकते हैं, जो कार का मैनुअल आपको मिलता है। इसके अलावा सस्पेंशन को प्रॉपरली चेक कर लें, क्या उनमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं हो रही आपको। ऐसी कुछ टिप्स हैं आपको long Drive में काफ़ी हेल्प करेंगे और किसी भी प्रॉब्लम के होने से पहले ही आप इस तरीके से उसको काउंटर कर पाएंगे और आपको रास्ते में किसी भी तरीके की प्रॉब्लम फेस नहीं होगी। इसके अलावा आप अपना प्रॉपर जितनी भी डॉक्यूमेंटेशन है, आरसी, डीएल, पॉल्यूशन, जिस तरीके की भी डॉक्यूमेंटेशन चाहिए आपके ट्रैवल में वो अपने पास ज़रूर रखें। इसके अलावा मेडिकल किट ज़रूर रखें अपने पास और जितने भी इमरजेंसी नंबर्स हैं वो रखें और जिस स्टेट में या जहां पे भी आप घूमने जा रहे हैं वहां के लोकल नंबर, हॉस्पिटल के अदर जो हेल्पलाइन है उनके नंबर अपने पास ज़रूर रखें। और मैं यही कहूँगा हमेशा ड्राइव सेफ करें, जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। सो गाइस, अगर वीडियो से कुछ आपको वैल्यू मिली तो प्लीज़ लाइक करें, सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन ज़रूर दबाएं। सो गाइस, इसी के साथ विदा लूँगा। जय हिंद, जय भारत।